Hello everyone, welcome back. Today we are going to discuss the list of regular and irregular verb. देखिए लास्ट क्लास में हमने जो भी एक्सरसाइज सोल्व की है उसमें हमें बेसिकली ये तो अच्छे से पता चला है कि एस ई एस और I S को कब, कहाँ और कैसे यूज़ करते हैं, लेकिन हमें उस लास्ट एक्सरसाइज में ये नहीं मालूम था कि जो भी हम वर्ब यूज़ कर रहे हैं बेसिकली उसके सेकंड फॉर्म क्या होती है, थर्ड फॉर्म क्या होती है या प्रेजेंट पार्टिसिपल वगैरह ये क्या होता है। तो देखिए आज हम उन्हीं रेगुलर या इरेगुलर वर्ब्स के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं। तो देखिए हम जो भी वर्ब से लर्न करते हैं, चाहे वो अवेक हो, बी हो, बियर हो, बीट हो, कोई भी वर्ब हो, उनके हमें फाइव के फाइव पार्ट्स पता होने चाहिए, जिसको हम बोलते हैं प्रिंसिपल पार्ट्स। तो आइए पहली वर्ब के बारे में डिस्कस करते हैं। पहली वर्ब यहाँ पे लिखा है टू अवेक, राइट। अवेक यहाँ पे लिखा है इन्फिनेटिव। ये जो अवेक लिखा है इसको बोलते हैं यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। अगर मैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म से पहले टू ऐड करता हूँ, टू, तो उसको हम बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, राइट। इसी की सेकंड फॉर्म लिखी है अवोक, या तो आप इसको अवोक बोलिए या फिर आप इसको बोलिए अवेक्ड, और थर्ड फॉर्म भी अवेक्ड या अवोकन। और ये लास्ट में लिखा है अवेकिंग। अवेकिंग बेसिकली बोलते हैं अगर मैं वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जो ये लिखी है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के बाद अगर मैं I N G add कर दूँ तो उसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल, राइट। अब देखिए हम कोई भी वर्ब लर्न करें उसका इन्फिनेटिव बनाना भी हमारे लिए बहुत ईजी है और उसका प्रेजेंट पार्टिसिपल भी बनाना हमारे लिए बहुत ईजी है। अगर मैं आपसे पूछूं कि अब एक कौन सी वर्ब होगी यहाँ पर, अब एक होगी यहाँ पर regular verb. Why? Because E D is ended in the last of this verb, right. दूसरे हम बात करते हैं टू बी। अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्ब टू बी क्या होती है तो आप मुझे बोलेंगे is am are, was were, been and being, इनको हम बोलते हैं वर्ब टू बी। जैसे सेकंड लिखा हुआ है बियर, बियर का मतलब होता है सहन करना। इसमें एस किस तरह से ऐड हो रहा है, आई ई एस क्यों नहीं ऐड हो रहा है, ये आपको अच्छे से पता चल चुका है। इसकी सेकंड फॉर्म होती है बोर, थर्ड फॉर्म होती है बोर्न, और हमें पता है प्रेजेंट पार्टिसिपल तो बनते ही वर्ब की first form plus I N G से। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि यहाँ पे बियर जो है, बियर कौन सी वर्ब है, रेगुलर है इरेगुलर है, तो आप बोलेंगे इरेगुलर वर्ब। वाई? क्योंकि इसकी वर्ब सेकंड और वर्ब की थर्ड फॉर्म के लास्ट में ईडी ऐड नहीं है। तो नेक्स्ट लिखा हुआ है बीट। बीट का मतलब होता है पीटना। देखिए आप चाहे तो इसको नोट भी कर सकते हैं अपनी नोटबुक पे, और आप चाहे तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। हम आगे बढ़ते हैं कुछ वर्ब्स पे, जैसे नेक्स्ट लिखा है यहाँ पर बिकम, राइट। इन्फिनेटिव बिकम की फर्स्ट फॉर्म होती है बिकम, सेकंड फॉर्म होती है बिकेम, थर्ड फॉर्म होती है बिकम, और प्रेजेंट पार्टिसिपल क्या होता है बिकमिंग। नेक्स्ट टू बिगिन का मतलब शुरू करना, टू बेंड झुकना, एंड टू बैट शर्त लगाना। तो देखिए आपको जितने भी ये फॉर्म्स लिखी है इनके प्रिंसिपल पार्ट्स, इनको सभी को अच्छे से मालूम होना चाहिए। जब आप सेंटेंस फ्रेम कर रहे होंगे टेंस में तो it would be very helpful for you. So that's all for today, and second content हम देखते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Okay, thank you so much.